नमस्कार, आप देख रहे हैं skynet TV India. पेश आज के मुख्य समाचार। जम्मू कश्मीर के पहलगाम में मंगलवार सुबह ग्यारह बजकर दस मिनट पर भारत तिब्बत सीमा पुलिस बल की एक बस 100 फीट गहरी खाई में गिर गई। इस हादसे में सात जवानों की मौत हो गई। बस में आईटीबीपी के उनचालीस और जम्मू कश्मीर पुलिस के दो जवान सवार थे। हादसे का कारण बस का ब्रेक फेल होना बताया जा रहा है। सभी जवान अमरनाथ यात्रा से ड्यूटी कर लौट रहे थे। मध्य प्रदेश के ज़्यादातर इलाकों में बारिश का दौर जारी है। भारी बारिश के चलते मध्य प्रदेश के पाँच जिलों भोपाल, सीहोर, बैतूल, रायसेन और नर्मदापुरम में सभी स्कूल बंद कर दिए गए हैं। भोपाल में एक जून से अब तक 50 इंच पानी गिर चुका है। सामान्य तौर पर 25 इंच बारिश होती है। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने कहा कि मध्य प्रदेश में स्थिति नियंत्रण में है। विदिशा एवं बालाघाट जिले से कई लोगों को रेस्क्यू किया गया है। प्रशासन पूरी तरह से सजग है और लोगों को सुरक्षित निकालने में हम सफल हुए हैं। अभी नर्मदा जी के कैचमेंट में भारी बारिश की वजह से बाँध लबालब है। भारत के सबसे बड़े डेयरी प्रोडक्ट सप्लायर अमूल ने दूध की कीमतों में दो रुपये प्रति लीटर की बढ़ोतरी की है। नई कीमतें सत्रह अगस्त से लागू होंगी। मुख्यमंत्री श्री शिवराज सिंह चौहान ने स्वतंत्रता दिवस पर बेघरों को बड़ी सौगात देने का ऐलान किया। प्रदेश में वंचित आवासहीनों के लिए लागू होगी मुख्यमंत्री जन आवास योजना। रीवा जिले के सेमरिया थाना क्षेत्र में पूर्वा गाँव के पास सिरमौर जनपद सीईओ को आधा दर्जन बदमाशों ने पीट दिया। जनपद सीईओ एस के मिश्रा मंगलवार को मीटिंग कर सेमरिया क्षेत्र से लौट रहे थे। इसी बीच पूर्वा फाल के पास आधा दर्जन बदमाशों ने बोलेरो वाहन रोककर मारपीट की, फिर मरा हुआ समझ कचरे के ढेर में फेंक कर भाग गए। वारदात के बाद चालक की मदद से डायल हंड्रेड और सेमरिया पुलिस को सूचना दी गई। जानकारी के बाद एसपी से लेकर पुलिस बल हरकत में आ गया। सीईओ अस्पताल में भर्ती कराया गया है। बता दें कि मंगलवार सुबह सेमरिया के भाजपा विधायक केपी त्रिपाठी और सीईओ के बीच जमकर विवाद हुआ था। एसडीओपी नवीन तिवारी ने बताया कि शाम तीन बजकर तीस मिनट पर वारदात हुई थी। सीईओ बसावन मामा स्थित गौशाला में बैठक लेने गए थे। यहां घात लगाकर बैठे बदमाशों ने पहले वाहन में तोड़फोड़ की, फिर उन पर टूट पड़े। एमपी में सत्ताईस फीसदी ओबीसी आरक्षण पर रोक बरकरार है। जबलपुर हाई कोर्ट में आज इस मसले से जुड़ी तिरसठ याचिका दायर है। आज इस मसले पर सुनवाई होनी थी, लेकिन रेगुलर बेंच न होने के चलते सुनवाई नहीं हो पाई है। प्रदेश में पिछले 24 घंटों में कोरोना संक्रमण के साठ नए केस आए हैं। वहीं 115 मरीज ठीक हुए हैं। वर्तमान में प्रदेश में कुल एक्टिव केस सात सौ बानवे, संक्रमण दर दो दशमलव अट्ठाईस प्रतिशत और रिकवरी रेट अंठानवे दशमलव साठ प्रतिशत है। कल दिन भर की प्रमुख खबरों के साथ फिर मिलते हैं, तब तक के लिए शुभ रात्रि।